जय हिंद दोस्तों। दोस्तों कैसे आप? उम्मीद करता हूं कि आप अच्छे होंगे। जो मेरा आज का video है ये है defence pension पे। दोस्तों कुछ मैं आपको चार से पांच पॉइंट समझाना चाहूंगा, इसलिए बहुत अच्छे से समझिएगा दोस्तों। पहला पॉइंट, सरकार की नई योजना के तहत भर्ती होने वाले युवाओं को अग्निवीर कहा जाएगा। जैसा कि सरकार ने अपनी नई स्कीम स्टार्ट करी है अग्निपथ, तो जो उसमें एनरोल होंगे, जो भर्ती होंगी, उन्हें एक नाम दिया है अग्निवीर। इस योजना का प्रमुख उद्देश्य क्या है? क्या है इस योजना का प्रमुख उद्देश्य, ये मैं आपको बता रहा हूं। इस योजना का एक प्रमुख उद्देश्य सैन्य कर्मियों की औसत आयु को कम करना और बढ़ते वेतन और pension बिलों में कटौती करना। दोस्तों इस सरकार का एक उद्देश्य रहा है कि आपकी pension में बढ़ोतरी ना हो, आपको सैलरी कम से कम मिले, आपकी pension कम से कम मिले, यानी जो भी आपको भत्ते दिए जा रहे हैं वो आपके कम हो जाएं। इस तरीके के इनके उद्देश्य हैं। इस तरीके की ये नई नई स्कीम लाते हैं जिससे pensioners परेशान होते हैं, हमारे जवान परेशान होते हैं। दूसरा, 18 महीने का डीए का arrear नहीं मिलेगा। दोस्तों ये एक समाचार है आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट। कई पेंशनर मेरे को फोन करके पूछ रहे थे, कमेंट में भी पूछ रहे थे कि 18 महीने का डीए का arrear मिलेगा या नहीं मिलेगा। जो डीए का arrear है 18 महीने का, वो आपको नहीं मिलेगा। एक कमेटी की रिपोर्ट के अनुसार उसमें भी यही बताया गया था कि आपको 18 महीने का डीए का arrear नहीं मिलेगा। तीसरा पॉइंट, कांग्रेस का बयान है कि बीजेपी सरकार का मुख्य उद्देश्य फ्यूचर में pension को ख़त्म करना है, कि धीरे धीरे आगे आने वाले टाइम में अगर ये सरकार रहती है तो आपकी धीरे धीरे pension भी ख़त्म हो जाएगी और जवानों के सारे भत्ते कम करने पर लगी हुई है, यानी ये सरकार जवानों के भत्ते भी कम कर रही है। चौथा पॉइंट, OROP 2 अभी नहीं मिलेगी। सरकार का उद्देश्य OROP 2 को लंबा खींचना है जिससे pensioners परेशान हो सकें। ये तो दोस्तों चल ही रहा है, कोर्ट के निर्णय के बावजूद भी हमें अभी तक OROP 2 नहीं मिल पाई है। तीन महीने का टाइम था, तीन महीने से ऊपर टाइम निकल गया, लेकिन इस सरकार ने हमें OROP 2 नहीं दी। तो ये थोड़ी और लंबी खींच सकती है OROP 2। पांचवा पॉइंट, चाहे जवान हो या pensioners, कितना भी आंदोलन कर लो, लेकिन सरकार वही करेगी जो उसकी मर्जी होगी। दोस्तों ये बात तो मैंने बहुत अच्छी तरीके से समझ ली, कितने भी आप आंदोलन कर लो, कुछ भी कर लो, लेकिन सरकार वही करेगी जो इसकी मर्जी है। आप स्पर्श के रिगार्डिंग देख लीजिए, आप OROP 2 के रिगार्डिंग देख लीजिए, दोस्तों आप Agnipath Scheme के रिगार्डिंग देख लीजिए, कितने आंदोलन हुए, क्या क्या हुआ, लेकिन ये कोई वापस ली स्कीम नहीं हुई, बल्कि भर्तियां निकाल दी इसके अकॉर्डिंग। दोस्तों ये तो बिल्कुल सही लिखा है कि कितना भी आप कुछ भी कर लो, लेकिन सरकार वही करेगी जो इनकी मर्जी है। तो दोस्तों ये कुछ मैंने आपको पॉइंट समझाएं, इसके रिगार्डिंग आपको और कुछ पूछना हो तो नीचे आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। Video आपको अच्छा लगता है तो video को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। जय हिंद, भारत माता की जय।